तो आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ कि अगर आपने लास्ट लेक्चर नहीं देखा तो प्लीज़ देख लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट था, वरना आपको आज कुछ भी नहीं समझ में आएगा, क्योंकि उसी प्रोग्राम पर हम रिकंटिन्यू करने वाले हैं, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में मैं बात करने वाला हूँ कि socket.io के अंदर इवेंट्स होते क्या हैं। ये बेसिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, अगर आप चैट एप्लीकेशन क्रिएट करना चाहते हो तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है जो आज मैं समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि what are events, ठीक है। मैं स्टार्ट ही कर देता हूँ कि इवेंट्स होते क्या हैं। लाइक मैं यहाँ पर भी कहीं पर भी क्लिक कर रहा हूँ तो ये मेरा एक इवेंट है जो कि मैं पेज के लिए इवेंट कर रहा हूँ, ठीक है। मतलब ये वेब पेज का इवेंट कहलाएगा। पर अगर मैं बात करूँ अपने socket.io के लिए, वो मेरा इवेंट क्या होगा। लाइक socket.io जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर में देखा था, कोई यूजर कनेक्ट हुआ, कोई यूजर डिस्कनेक्ट हुआ, तो ये क्या है बेसिकली हमारे इवेंट्स हैं जो कि socket.io ऑलरेडी प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब इसके कुछ प्री रिजर्व इवेंट्स हैं जो कि यहाँ पर हमारा सेकंड क्वेश्चन है, what are the pre reserve events of socket IO, ठीक है। एंड then last one जो होगा, how to create custom event, ठीक है। मतलब आप कस्टम इवेंट कैसे क्रिएट कर सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ये तीसरा जो पॉइंट है इसी के बेस पर आप चैट एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। पहले मैं आपको बता देता हूँ what are the pre reserve events of socket IO, जिनको हम यूज भी करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सर्वर साइड के कुछ इवेंट्स हैं जो कि आपको पता होना जरूरी है। देखिए क्या होता है, socket.io आपकी दोनों साइड चल रही होती है, एक फ्रंट एंड साइड और एक आपकी बैक एंड साइड, ठीक है। तो सर्वर साइड पर कुछ इवेंट्स हैं जो कि आपने लास्ट लेक्चर में देखे होंगे। अगर मैं आपको थोड़ा दिखाऊं, यहाँ पर हम ऐप डॉट जे एस में गए थे, जहां पर हमने अपना कोड किया था। लाइक यहाँ पर देख पा रहे हो कनेक्शन, ठीक है। एक था मेरा कनेक्शन और एक था मेरा डिस्कनेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है बेसिकली, बेसिकली मेरे से स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, यहाँ पर डिस्कनेक्ट था और यहाँ पर ये कनेक्शन था, ठीक है। तो यहाँ पर सॉरी पर ये डिस्कनेक्ट था, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा कहने का मतलब ये था कि सर्वर साइड पर कुछ इवेंट्स हैं जो कि प्री रिजर्व हैं, जैसे कि मेरा कनेक्शन था जो कि मेरा कनेक्शन क्रिएट करने के लिए काम आ रहा था। मतलब जब भी कोई socket.io का यूज करके कोई भी यूजर कनेक्ट होगा तो ये मेरा कनेक्शन इवेंट चलेगा, और जब ये मेरा इवेंट चलेगा तो इसके अंदर का ये फंक्शन चलेगा, जिसके बेस पर मैं क्या कर सकता हूँ, बेसिकली यहाँ पर मैं चेक कर पा रहा हूँ कि कोई यूजर कनेक्टेड हुआ है या नहीं, ठीक है। एंड then यहाँ पर एक मेरा सेकंड इवेंट है जो कि है मेरा डिस्कनेक्ट इवेंट, और यहाँ पर मैंने लिख दिया डिस्कनेक्शन, तो सॉरी उसके लिए, पर यहाँ पर डिस्कनेक्ट इवेंट था, ठीक है। तो डिस्कनेक्ट इवेंट है, यहाँ पर मैं चेक कर पा रहा हूँ अपने सर्वर साइड पर, ना कि फ्रंट एंड साइड पर, ठीक है, कि कोई डिस्कनेक्ट होता है तो ये मेरा मैसेज चलेगा, मतलब ये मेरा मेथड चलने वाला है। तो ये मेरे पास दो इवेंट्स थे जो कि मैं मैंने यूज करे और जो कि आपको यूज करने ही पड़ेंगे, ठीक है, जब आप कनेक्शन एस्टेब्लिश करोगे या आप डिस्कनेक्ट करोगे, ठीक है। तो ये आपके इवेंट्स अकर होने वाले हैं और तब आप उनका मेथड यूज कर पाओगे, ठीक है। तो ये तो हमने बात कर ली ऊपर के टू इवेंट्स की। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ इवेंट्स हैं जो कि उसके और भी हैं, लाइक मैसेज है, रिकनेक्ट है, पिंग है, ज्वाइन है, लीव है। पर यहाँ पर जो है हमें अपना चैट एप्लीकेशन क्रिएट करना है, तो हमें यहाँ पर ओनली अपना कस्टम इवेंट बनाने की नीड पड़ती है, ठीक है। हालांकि आप रिकनेक्ट, रिकनेक्ट से क्या होगा, बेसिकली जब कोई यूजर रिकनेक्ट होता है आ, तो उसमें हम यहाँ पर इवेंट अकर कराते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं आज आपको थोड़ा बताऊंगा मैसेज के बारे में, क्योंकि ये मैसेज काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि चैट एप्लीकेशंस में आपको मैसेज की नीड पड़ने वाली है, ठीक है। अब देखिए ये मैं अभी इवेंट के बारे में, इस इवेंट के बारे में बात करूंगा, मैसेज के बारे में, पर मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इस क्लाइंट साइड पर भी कुछ इवेंट्स होते हैं socket io के, जैसे कि कनेक्ट हुआ, कनेक्शन, कनेक्ट एरर हुई, कनेक्ट टाइम आउट हुआ, रिकनेक्ट हुआ, और भी कुछ होते हैं और जो कि काफ़ी होते हैं जो कि इवेंट्स पर हमें जो नीड है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो क्लाइंट साइड पर भी हमें इतनी नीड नहीं है कि कौन कनेक्ट हुआ कौन डिस्कनेक्ट हुआ, ठीक है, हमें उस जगह पर इतनी नीड नहीं है, ठीक है। हमें बस ओनली बैक एंड साइड पर ये दोनों कनेक्शन और डिस्कनेक्शन, जो हमारा डिस्कनेक्ट इवेंट है, हमें इनकी नीड पड़ती है। बाकी हम अपना कस्टम Event Handling करेंगे जो कि हम अभी देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा था, अभी मैं मैसेज के बारे में बात करूंगा क्योंकि हमारी चैट एप्लीकेशन मैसेज से ही स्टार्ट होती है बेसिकली। अब मैं क्या चाहता हूँ कि ये मेरा मैसेज जो इवेंट है ये मैं चाहता हूँ कि अपने सर्वर साइड पर से जाए और मैं फ्रंट एंड साइड पर इसको कैसे यूज कर पाऊंगा, ठीक है। अभी काफ़ी अच्छा इवेंट है जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा यहाँ पर कर देता हूँ साइड में, और यहाँ पर मैं ये मेरा जो है ये इसको मैं क्या करता हूँ थोड़ा कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन कर लेता हूँ, जिससे कि थोड़ा अंडरस्टैंड रहेगा आपको, ठीक है। तो यहाँ से इसको मैं कर देता हूँ डिस्कनेक्ट, या तो मैं कंसोल ही देख लूँगा या मैं फाइल ही देख लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा था मैसेज इवेंट की, ठीक है। अब यहाँ पर मैं मैसेज इवेंट को कैसे फायर कर सकता हूँ और कैसे मैं अपने फ्रंट एंड साइड पर ले सकता हूँ। हालांकि ये आपको इवेंट पता होना चाहिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है फिर भी, पर पता होना चाहिए, ठीक है। आ, पता होना चाहिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको कभी आ, ये ज़रूरत पड़ सकती है कि सर्वर साइड से आपको कुछ मैसेज देना हो फ्रंट एंड साइड वालों को विदाउट कस्टम इवेंट बनाए हुए, ठीक है, उस टाइम पर नीड पड़ सकती है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, जब यूज़र कनेक्ट होता है तो मैं क्या करता हूँ, कुछ मैसेज अपने यूज़र को भेजूंगा फ्रंट एंड साइड पर कि कुछ सेकंड्स बाद, लाइक मैं यहाँ पर सेट टाइम आउट यूज़ कर लेता हूँ, set time out and then यहाँ पर मैंने लाइक एक इनर फंक्शन पास किया जैसा कि हम इसमें पास करते ही हैं। और मैं चाहूँगा जब भी कोई यूज़र कनेक्टेड होगा, जब भी कोई यूज़र कनेक्टेड होगा तो उसके पास कुछ सेकंड में, लाइक मैंने यहाँ पर पास कर दिया थ्री सेकंड्स, ठीक है, मिनिमम मैंने थ्री सेकंड्स रख लिया। अब यहाँ से मैं क्या करूँगा, सॉकेट डॉट ऑन, ठीक है, dot on sorry dot send करना है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं सेंड क्यों कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं ऑन क्यों कर रहा हूँ, ये बेसिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है ऑन को समझना। ये ऑन बेसिकली आपको इवेंट कैच करने के लिए, ठीक है। अब इवेंट कैच करने के लिए मतलब कि सॉकेट में क्या कनेक्शन पर कनेक्शन इवेंट कब कैच हुआ, ठीक है। लाइक मतलब कोई यूजर कनेक्ट होगा तो ऑन आपका फायर होगा, ऐसे ही कोई डिस्कनेक्ट होगा तो आपका ऑन फायर होगा। तो ऐसे ही यहाँ पर एक सेंड मेथड दिया गया है सॉकेट वालों ने, ठीक है, कि यहाँ पर इस मेथड को आप यूज करो, इसमें कुछ आप मैसेज प्रोवाइड कर दो। लाइक मैंने यहाँ पर लिखा sent message from server side by pre reserved events, ठीक है। ये मैंने भेजा अपने सर्वर साइड से किसको, फ्रंट एंड साइड वालों को। अब आप बोलोगे कि ये फ्रंट एंड साइड पर कैसे कैच होगा। लाइक अभी जो हमारी फाइल है जो फ्रंट एंड पर है वो इंडेक्स डॉट एच टी एम एल है, जो कि हमने लास्ट लेक्चर में देखी थी, जिसमें हम आईओ को इनिशियलाइज कर रहे थे, यहाँ पर देख पा रहे हो। अब यहाँ से ये मैसेज जो गया है, इस जैसा कि मैंने आपको बताया इसका प्री रिजर्व्ड इवेंट था जिसको हम यहाँ पर ऐसे सेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें कैसे गेट करना होगा उसको, ठीक है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, इसको हमें यहाँ पर यूज करना है सॉकेट डॉट ऑन। जैसा कि मैंने आपको बताया ऑन का क्या काम है, ऑन का देखिए दोनों जगह पर सेम ही काम है, चाहे आप फ्रंट एंड साइड पर काम करो चाहे आप बैक एंड साइड पर, लाइक मैं सर्वर साइड पर जो काम कर रहा हूँ ऑन, ठीक है। ऑन का काम होता है किसी इवेंट को कैच करना, किसी इवेंट को कैच करना। अब यहाँ से मैंने फायर किया एक मैसेज इवेंट, ठीक है, जो कि बेसिकली यहाँ पर देखने में थोड़ा अजीब लग रहा है। यहाँ से मैं सेंड कर रहा हूँ और ये मैसेज यहाँ पर इसका नाम होना चाहिए था वैसे मैसेज, पर इन्होंने नहीं किया। चलो हम वो अपना कस्टम क्रिएट करेंगे, उसमें नाम रखेंगे, ठीक है। पर यहाँ पर इसका प्री डिफाइंड मेथड है सेंड, ठीक है। तो हम इसको यूज कर रहे हैं, ये एज अ मैसेज इवेंट आपका कर हो रहा है। तो जैसे मैंने यहाँ पर सर्वर साइड पर किया हुआ है ना सॉक, जैसे आई ओ डॉट ऑन, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर किया हुआ है सॉकेट डॉट ऑन, तो एस ऑन क्यों यूज हो रहा है, बेसिकली किसी इवेंट को कैच करने के लिए। तो ऐसे ही मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मैं अपना कौन सा इवेंट कैच करना चाहता हूँ। अब आप बोलोगे मेरे पास तो कोई इवेंट है नहीं, मेरे को नाम नहीं पता। तो यहाँ से ये जो है सेंड था, ये बेसिकली बाय डिफॉल्ट इसका नेम मैंने जैसा कि बताया इसका मैसेज रखना चाहिए था जिससे यूजर कंफ्यूज ना हो, पर इन्होंने रखा है, चलो कोई बात नहीं है। तो इसको यहाँ पर मैं गेट करने के लिए मैं यहाँ पर सॉकेट डॉट ऑन करूंगा, भाई सॉकेट डॉट ऑन करूंगा और यहाँ पर मैं उसका नेम प्रोवाइड करूंगा जो मेरा यहाँ पर फायर हुआ इवेंट। अब यहाँ पर जो है इसका नेम मैसेज था, पर इन्होंने सेंड रख रखा है, ठीक है। तो हम अपना कस्टम क्रिएट करेंगे। अब यहाँ पर मैं मैसेज नाम का इवेंट फायर मतलब इवेंट कैच कर रहा हूँ, ठीक है, कैच कर रहा हूँ और इधर से मैंने फायर किया, कुछ सेकंड कुछ सेकंड्स बाद यहाँ से फायर होगा और यहाँ पर मेरा कैच होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अपना फंक्शन प्रोवाइड कर दूंगा। लाइक मैंने फंक्शन प्रोवाइड किया, इसके अंदर कुछ डेटा आ रहा होगा, ठीक है। लाइक डेटा मतलब कि जो आपने यहाँ से ये पास किया है ना, ये एज अ आप यहाँ से आर्ग्यूमेंट पास करो, यहाँ पर हम एज अ पैरामीटर यहाँ पर गेट कर रहे हैं, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर क्या किया, लाइक जो मेरा मैसेज आया मैंने उसको डॉक्यूमेंट डॉट राइट करा दिया डायरेक्ट, ठीक है, मतलब डॉक्यूमेंट डॉट राइट और जो भी मेरा मैसेज आया डेटा। अब देखिए यहाँ पर ये ज़रूरी नहीं है गाइज कि यहाँ पर मैं सेंड जो कर रहा हूँ वो मैं एक स्ट्रिंग सेंड कर रहा हूँ। यहाँ से आप एक ऑब्जेक्ट सेंड कर सकते हो और आप इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पर भी प्रिंट करा सकते हो, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, दोनों को मैं सेव कर लेता हूँ और मैं यहाँ पर करता हूँ नोडमोन ऐप डॉट जे एस, ठीक है, या नोडमोन ऐप। अब देखिए यहाँ पर सर्वर रेडी हो चुका है। अब मैं इसको कनेक्ट करने वाला हूँ एक यूज़र को, तो थ्री थाउजेंड पोर्ट नंबर है हमारा। देखिएगा यहाँ पर एक यूज़र कनेक्टेड हुआ है। अभी देखिए हेलो वर्ल्ड आ रहा है। अभी यहाँ पर देख सकते हो तुरंत की तुरंत यहाँ पर तीन सेकंड बाद ये क्या हुआ, sent message from server side by pre reserved events, ठीक है। लाइक मैं यहाँ पर देखोगे तीन सेकंड बाद यहाँ पर ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर बता रहा है कि यूजर कनेक्ट हुआ, डिस्कनेक्ट हुआ, अब मैं दोबारा कनेक्टेड हुआ, ठीक है। तो ये तो मैंने बात कर ली गाइज कि अगर आपको प्री रिजर्व जो इसके इवेंट्स हैं जिनको आप यूज करना चाहते हो तो आप इसका यूज कर सकते हो। पर यहाँ पर जो हम चैट एप्लीकेशंस बनाएंगे उनमें हम इसका यूज नहीं करेंगे, क्योंकि यार वहां पर हमें अपना खुद का बनाना है, ठीक है। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि हम खुद का इवेंट कैसे क्रिएट करें। अब मान के चलिए मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, मैंने इसको हटाया। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर मेरे पास दो केसेस बनने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दो केसेस बनाऊंगा, ठीक है। फर्स्ट मेरा केस क्या होने वाला है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। फर्स्ट मेरा जो केस होगा कि event create on server side, या मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ custom event create on server side and catch catch on client side, ठीक है। ये मेरा फर्स्ट केस है। मतलब मैं क्या करने वाला हूँ, कस्टम इवेंट क्रिएट करूंगा सर्वर साइड पर और कैच करूंगा अपने क्लाइंट साइड पर। क्लाइंट साइड मतलब कि ये मेरा index dot H T M L और ये मेरा सर्वर साइड, ठीक है। तो यहाँ पर हम फर्स्ट मेरा सिनेरियो बनता है कि मैं कस्टम इवेंट क्रिएट करूंगा सर्वर साइड पर, ठीक है, और कैच करूंगा उसे क्लाइंट साइड पर, ठीक है। मैं सेम इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ। ये मेरा सेकंड सिनेरियो क्या होने वाला है कि custom event create on client side, ठीक है, मतलब दोनों साइड चलने वाला है। कस्टम इवेंट हम कैसे क्रिएट करेंगे और कैच करेंगे, और कैच ऑन सर्वर साइड, ठीक है। बस आप एक तरीके को अगर आप समझ लोगे ये पहला वाला, तो आप दूसरा वाला अपने आप कर लोगे। देखिए मैं करके दिखाऊंगा। वैसे तो यहाँ पर फर्स्ट सिनेरियो हमारा ये बनता है कि मैं एक इवेंट क्रिएट करूंगा, कस्टम इवेंट जो कि सर्वर साइड पर होगा, उसे कैच करूंगा क्लाइंट साइड पर। एंड then second जो सिनेरियो होगा, कस्टम इवेंट क्रिएट करूंगा क्लाइंट साइड पर, पर मैं उसे कैच करूंगा सर्वर साइड पर। ये बेसिकली चैट एप्लीकेशंस में काफी यूजफुल होता है ये दोनों सिनेरियो, ठीक है। तो अभी यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ क्लोज। तो आई होप आपको सिनेरियोज पता चल गए होंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा सर्वर साइड पर मैं क्रिएट करने वाला हूँ एक कस्टम इवेंट। तो यहाँ पर मैं सेट टाइम आउट के अंदर ही लगा लेता हूँ। मैं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ बस, अगर मैं नहीं चाहता हूँ सेट टाइम आउट के अंदर मेरा इवेंट चले तो नहीं, कोई बात नहीं है, मैं यहाँ से कैंसिल करके यहाँ पर अपना इवेंट लगा सकता हूँ, पर मैं चाहूँगा थोड़ा सेकंड्स का मैं वेट करूँ, ठीक है। तो मैं अपना कस्टम इवेंट कैसे क्रिएट करूँगा, यहाँ पर मैं लिखूंगा सॉकेट। अब देखिए यहाँ पर इसके पास ना एक प्री रिजर्व्ड मेथड मेथड है, मतलब जो कि ये प्रोवाइड करता है एमिट, ठीक है।
एमिट यहाँ पर ध्यान रखना है गाइस, जब भी आप कहीं पर भी आप इवेंट क्रिएट कर रहे हो, चाहे आप क्लाइंट साइड पर क्रिएट कर रहे हो, चाहे आप सर्वर साइड पर क्रिएट कर रहे हो, आप इस मेथड का हमेशा यूज करिएगा डॉट एमिट, ठीक है। मतलब एमिट मतलब हमने कमिटमेंट कर दी कि ये हमारा यहाँ पर कुछ वर्क होने वाला है या हम कुछ क्रिएट करने वाले हैं, ठीक है। एमिट का हम यूज इसलिए करते हैं कस्टम इवेंट क्रिएट करने के लिए, ठीक है। बेसिकली ज़्यादातर इसका यही यूज होता है, कस्टम इवेंट हम कैसे क्रिएट करेंगे यूजिंग एमिट मेथड, ठीक है। अब आप बोलोगे यहाँ पर क्या-क्या इसमें आर्ग्यूमेंट्स जाने वाले हैं। सबसे पहला जो इसका आर्ग्यूमेंट होगा वो होगा आपका कस्टम इवेंट का नेम। लाइक मैंने यहाँ पर रखा माई कस्टम इवेंट करके रख लिया, ठीक है। आप कुछ भी नेम रख सकते हो। एंड then यहाँ पर क्या है, अब इसके अंदर जो सेकंड आर्ग्यूमेंट जाएगा, सबसे पहले तो आपका इवेंट का नेम, सेकंड इज आपका डेटा, ठीक है। डेटा में आप क्या रखना चाहते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ से आप एक ऑब्जेक्ट भी सेंड कर सकते हो। लाइक मैंने यहाँ पर क्या किया कि यहाँ पर मैं कुछ सेंड कर देता हूँ, लाइक मैंने किया लाइक कुछ भी रख लेते हैं, लाइक डिस्क्रिप्शन लिख लेते हैं, डिस्क्रिप्शन, ठीक है। डिस्क्रिप्शन रखा और मैंने यहाँ पर एक मैसेज प्रोवाइड कर दिया, like a custom message from server side, ठीक है। ये मैंने जो है इसमें मैसेज सेट कर दिया। मैं थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे। मैंने एक इवेंट क्रिएट किया माई कस्टम इवेंट, और जिसमें मैंने कुछ डेटा रख दिया, मतलब एक ऑब्जेक्ट रख दिया। आप यहाँ पर ऑब्जेक्ट रख सकते हो जितना बड़ा रखना चाहते हो, और मैंने उसमें एक डिस्क्रिप्शन सेट कर दिया, ठीक है। अब ये मेरा सर्वर साइड पर इवेंट क्रिएट हो चुका है। जब भी कोई यूजर कनेक्ट होगा उसके पास तीन सेकंड बाद ये कस्टम इवेंट नाम का, माई कस्टम इवेंट नाम का एक इवेंट है जो कि वो गेट कर सकता है। अब इसको मेरे को फ्रंट एंड साइड पर कैसे कैच करना है, जैसा कि मैंने आपको गाइस बताया, यहाँ पर हमें यूज करना होता है किसी भी इवेंट को कैच करने के लिए, चाहे हम सर्वर पर यूज कर रहे हो चाहे हम क्लाइंट साइड यूज कर रहे हो, ठीक है। उसको हमें कैच करने के लिए यहाँ पर हमें सॉकेट डॉट ऑन का यूज करना होता है। ध्यान रखिए, अगर किसी भी इवेंट को हमें कैच करना है या यूज करना है तो हम ऑन का यूज करेंगे और यहाँ पर हम अपना इवेंट का नेम पास करेंगे जो कि मेरा है माई कस्टम इवेंट, ठीक है। मैंने यहाँ पर पास कर दिया अपना माई कस्टम इवेंट नाम का इवेंट, ठीक है। अब इसको मैं रिफ्रेश करा करके चेक करता हूँ, मैं रिफ्रेश कराता हूँ तो यहाँ पर देखिएगा तीन सेकंड बाद आएगा। यहाँ पर बेसिकली देख सकते हो गाइस ऑब्जेक्ट मिल रहा है, ठीक है, ऑब्जेक्ट मिल रहा है। अब मैं चाहूंगा कि डेटा डॉट डिस्क्रिप्शन, जो हमारा डिस्क्रिप्शन था बेसिकली मेरा, आपको पता है कि ऑब्जेक्ट आ रहा था, तो अब मैं यहाँ से जो है अपना डिस्क्रिप्शन इसको प्रिंट करा सकता हूँ। तो अभी मैं यहाँ पर अगेन रिफ्रेश करता हूँ तो अब मेरा डिस्क्रिप्शन आना चाहिए यहाँ पर। तो देख सकते हो guys, custom message from server side ये आ चुका है। मतलब कि हमने देख लिया कि कैसे हम अपने सर्वर साइड पर अपना कस्टम इवेंट क्रिएट कर सकते हैं और कैसे अपने क्लाइंट साइड पर गेट कर सकते हैं डेटा को, ठीक है। अब यहाँ पर तो बात हमने फर्स्ट सिनेरियो की कर ली। अब मैं बात करूंगा कि यहाँ पर हम अपना सेकंड सिनेरियो कंप्लीट करें कि मैं क्लाइंट साइड पर अपना इवेंट क्रिएट करूं और अपने सर्वर साइड पर उसे कैच करूं, ठीक है।
मैं क्या करता हूँ, इसको हटा देता हूँ, ठीक है। अब इसका काम खत्म, क्योंकि अब हमें यहाँ पर इवेंट को कैच करना है, ना कि क्रिएट करना है, ठीक है। और यहाँ पर हमें इसका भी काम नहीं यूज करना है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, थोड़ा कंट्रोल जेड करता हूँ, ठीक है, कंट्रोल जेड करता हूँ और यहाँ से ये जो है मैंने ये वाली लाइन जो थी मैं इसको यहाँ से उठाता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैंने उठाया और इसको अब मैं कर देता हूँ क्लोज, ठीक है, मतलब कैंसिल कर दिया। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं क्लाइंट साइड पर एक इवेंट क्रिएट करना चाहता हूँ, तो कैसे क्रिएट करूंगा, यहाँ पर मैं वो लाइन पेस्ट कर देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया एमिट मेथड जो होता है, चाहे आप क्लाइंट साइड पर वर्क कर रहे हो चाहे आप सर्वर साइड पर वर्क कर रहे हो, अगर आपको कभी भी इवेंट क्रिएट करना है तो आप यहाँ पर इस तरीके से मेथड यूज करें एंड then यहाँ पर अपने इवेंट का नेम दें। लाइक मैंने यहाँ पर लिख दिया my custom event from client side, ठीक है। मैंने इतना बड़ा नाम दे दिया, हालांकि इतना बड़ा नाम देते नहीं हम अपने इवेंट्स का, ठीक है। और यहाँ पर आप चाहो तो एक ऑब्जेक्ट पास कर सकते हो, नहीं भी चाहोगे तो आप यहाँ पर सिंपल एक स्ट्रिंग भी पास कर सकते हो, लाइक जैसे मैं कर रहा हूँ, आप ऑब्जेक्ट भी रख सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब ये मैं इवेंट को कैसे अपने सर्वर साइड पर कैच करूंगा, जैसा कि मैंने आपको बताया, हमेशा बताता आ रहा हूं कि यहाँ पर ऑन का हमें तब यूज करना होता है जब हमें किसी इवेंट को कैच करना होता है, चाहे आप क्लाइंट साइड पर वर्क करो चाहे आप सर्वर साइड पर वर्क करो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा सॉकेट डॉट ऑन, ठीक है, और यहाँ पर मैं उस इवेंट का नेम पास कर दूंगा जो मेरा इवेंट कैच करने वाला हूँ, ठीक है, my custom event from client side, ठीक है। और यहाँ पर मैं फंक्शन पास कर दूंगा, फंक्शन, ठीक है, मैंने पास किया। और यहाँ पर मैं डेटा लिख लेता हूँ, जो भी मेरा डेटा आएगा, जो भी मेरा इवेंट के साथ डेटा आ रहा होगा वो मैंने यहाँ पर एज अ पैरामीटर गेट किया और मैं इसे कंसोल करा लेता हूँ अपने सर्वर साइड पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डेटा को प्रिंट करा लेता हूँ, ठीक है। अब देखिएगा इसे यहाँ पर देखिएगा, अब ये मैं फायर करा रहा हूँ और यहाँ से मैं लिख देता हूँ क्लाइंट साइड, ठीक है। ये मैंने कैपिटल लिख दिया है जैसे कि पता चला यहाँ ये क्लाइंट साइड से आया है और मैंने दोनों को सेव किया। अब यहाँ पर देखिएगा, देखिए यहाँ पर मैं दोबारा क्लियर कर लेता हूँ और दोबारा स्टार्ट करता हूँ नोडमॉन, ठीक है। अभी देखिए एक यूजर कनेक्टेड है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अभी इसको कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। अब मैं दोबारा स्टार्ट करता हूँ थ्री थाउजेंड पर। अभी यहाँ पर देखोगे कि एक यूजर कनेक्टेड हुआ, आ यूजर कनेक्टेड, और यहाँ पर आया a custom message from client side. तो यहाँ पर ये कैसे चला, जैसे ही मैंने इंडेक्स डॉट एच को हिट किया, ये मेरा इवेंट जो है कमिट हुआ, मतलब एमिट हुआ और उसने कुछ मैसेज डाला। जैसे ये एमिट हुआ यहाँ पर बै, मतलब बैक एंड, मतलब जो आपका सर्वर साइड है उधर गया, जहां पर इसने कैच किया और कैच करने के बाद कैच करने के बाद यहाँ पर हमने डेटा को सेव मतलब शो करा दिया। अगर आप चाहो तो यहाँ पर भी सेट टाइम आउट लगा करके इसको शो करा सकते हो डेटा को, ठीक है।
तो ये था कि आप कैसे क्लाइंट साइड से आप क्रिएट करोगे अपना कस्टम इवेंट और अपने सर्वर पर कैसे गेट करोगे और सर्वर से कैसे क्रिएट करके अपने क्लाइंट साइड पर गेट करोगे। ये बेसिक बेसिकली चैटिंग में यूज होता है कि आप कैसे इवेंट्स क्रिएट करके अपना यूज कर पाओगे, ठीक है। तो आई होप आपको अंडरस्टैंड हुआ होगा कि Event Handling कैसे हम करते हैं अपने फ्रंट एंड साइड पर और बैक एंड साइड पर, ठीक है। मतलब सर्वर साइड पर क्या करना होता है, क्लाइंट साइड पर क्या करना होता है। जो मैस्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड्स होते हैं वो होते हैं आपका एक ऑन और एक होता है आपका एमिट। ऑन मतलब कि हमें किसी इवेंट को कैच करना है और एमिट मतलब किसी हमें कस्टम इवेंट को रजिस्टर करना है, ठीक है। तो आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे ब्रॉडकास्टिंग के बारे में। तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.